हेलो एवरीवन, मैं हूँ लुबीना पारुल और आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ S R Bommai versus Union of India का केस। 1994 का ये जजमेंट है जो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। यदि आप एलएलबी कर रहे हैं, एलएलएम कर रहे हैं, पीएचडी कर रहे हैं या फिर जुडिशरी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप सभी के लिए इस जजमेंट को जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आर्टिकल 356 से ये रिलेटेड है जो State Emergency को बताता है। S.R. Bommai थे जो कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर थे, वो जनता दल पार्टी से थे। 1989 में सेंट्रल गवर्नमेंट ने उनकी गवर्नमेंट को डिसमिस कर दिया। आर्टिकल 356 में इस ग्राउंड पर कि इनके पास जो है वो पूरी मेजॉरिटी ही नहीं है और ये प्रूफ ही नहीं कर पा रहे हैं। तब S.R. Bommai ने उनसे मौका मांगा कि हमें प्रूफ करने का मौका तो दो, लेकिन गवर्नमेंट ने उनको कोई भी मौका नहीं दिया। तब S.R. Bommai सुप्रीम कोर्ट गए। उन्होंने वहाँ जाकर एक रिट पिटीशन फाइल की कि क्या सेंट्रल गवर्नमेंट के पास इतनी पावर है कि वो आर्बिट्री उसको यूज़ करके और किसी भी गवर्नमेंट को ख़त्म कर सकती है। तब सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि यदि प्रेसिडेंट को इमरजेंसी लगानी है तो हाउस, दोनों हाउस में राज्यसभा और लोकसभा दोनों से अप्रूवल लेना होगा, वो तब ही वैलिड माना जाएगा, वरना वो वैलिड नहीं माना जाएगा। प्रेसिडेंट जो है वो लेजिस्लेटिव असेंबली को सस्पेंड तो कर सकता है लेकिन डिसॉल्व नहीं कर सकता। दो महीने के बाद वो खुद ही लैप्स हो जाएगा। जैसे मान लीजिए अगर कोई भी आज इमरजेंसी लगती है तो वो सिर्फ दो महीने के लिए रहेगी, उसके बाद में जो है गवर्नमेंट जो है वो फिर से अपने अस्तित्व में आ जाएगी। तो कोर्ट ने कहा कि इस तरह से जो है वो गवर्नमेंट को ख़त्म नहीं किया जा सकता। कोर्ट ने कहा कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो जुडिशल रिव्यू के अंदर ही आएगा और इस तरह से फेडरलिज्म को ख़त्म नहीं किया जा सकता अपनी पावर यूज़ करके। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने जो सेंट्रल गवर्नमेंट की जो पावर थी उसको रोककर उस पर रेस्ट्रिक्शन लगाकर ये बोला कि आप कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप जो है कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक स्ट्रक्चर को ख़त्म करेंगे।